नमस्कार दोस्तों उन्नती कम्पिटिशन क्लासिस के यूटूब चैनल में आप सभी का हरतिक स्वागत है आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे पार्ट 10 आधुनिक भारत जी हां अब स्टार्ट हो चुगा है आधुनिक भारत भारत में यूरोपिय वैपारी कंपनियों का आगमन किस प्रकार से हुआ उससे क्या कर कोशित अग्जाम में फूछे जाते हैं उसके बारे में डिसकस करेंगे फिर हम बात करेंगे बंगाल पर अंगरीजों का अधिय पत्य है और अगला टॉपिक होगा हमारा अंगरीजों के मैसूर से संबंध क्या-क्या रणनी निती पार्ट 9 में हमने डिसकस करा था अगर आपने पार्ट 9 नहीं देखा है तो आप उस पार्ट 9 को जरूर देखिएगा उसमें हमने बात करेंगे थी मुगल समराज्ये के बारे में बाबर, हुमायू, सेर्सा, अकबर, जहांगीर, सहाजा, और अरंजेब और मुगल सासन के व पीस के बारे में, वो स्टुडेंट के बारे में, उसके संबंदित भी काफी सारे मुझको मेल मिले कि सार इस चैनल को बंद मत करना, वीडियो को चलने दो, मैंलब एक छोटा सा इंसिदेंस साच है, आपको नहीं पता होगा, अगर आपने पार्ट 9 नहीं देखा है, तो मैं अगें डिसकस नहीं करूँगा, चलिए ठीक है, मैं इस वीडियो को कंटिनियो करता हूँ, और खुदी अब फिलाल मैं इस बुक को स्कैन कर रहा हूँ, एक पेश को ब्रेक करके, बैक टू बैक उसके स्कैनिंग कर रहा हूँ, क्योंकि मैं चाहता हूँ कि वीडियो के पर यह एक बार ही बनने वाला है, बार बार यह वीडियो नहीं बनता है, देखिए, और एक बार में मैं क्वालिटी काफी सही चाहता हूँ, पीडिया फाइल की, तो देखिए जैसे कि आपके सामने यह पीडिया फाइल है, मैंने अगें एक बुक को ब्रेक करा है, उस ब्र में प्रस नहीं हुआ अगर दुक को भुखक सामने देखिए और में मेन में जो भी आपके एक्जाम के पॉइंड विए से इंपरिट है उन सबको मैं अप हाइलेट करूंगा जो आरड़ी मैंने ग्रीन पैन्से ये ब्रू पैन से मैंने हालेट कर रखे थे पहले मैं बुक में करता हूँ अंडर लाइन उसके बाद में मैं स्कैन करता हूं उसके बाद में यहां के आपको वीडियो के माध्यम से भी हाइलेट करवाता हूं तो अब ठीक है लेके बैठी यह बूप और चलिए सुरू करते हैं आज का अपना यह वीडियो आधुनिक भारत और उत्तर कालिन मुगल समराथ क्या-क्या थे उसके बारे मेंब हम डिसकस करेंगे देखिए उत्तरधिकार जो ने गुरु गोविनसिंग ने बहादुर शा का सांथ दिया था तो एक यृद हुआ था इसका नाम क्या था उसका नाम था उत्रादिकारी युद्ध इस युद्ध को हाइलाइट करते हैं तो ये युद्ध किस में इसने किसका सांथ दिया था गुरू गोविन सिंग ने बहादुर शाह का इसमें सांथ दिया था और बहादुर शाह का जो पूर्व नाम है वो क्या बाधु शाह का अन्य नाम किया है? वो है आपका शाह एक हबर तो आप एक बर इसको बोलिये सिर्ट इसनाम को शाह एक खबर बादुब की जो पॉइंट है वो आपके एक्जाम के एक पॉइंट हो फिसे इतने इंपोर्टन नहीं है अगर आप चाहते हैं कि आपको एक एक लाइन पढ़ाई जाए तो इस तरह से क्या होगा वीडियो की लैंद शायद पूरी लूसाइंड बुक एक साल से देड़ साल में कम्प्लीट होगी अगर आपको एक लाइन परने का मन है तो आप अदेडी कर सकते हैं बत मैं के व इस वीडियो में वही चीज कवर करऊंगा जो आपके एक्जाम के पॉइंट ऑफिस तो बहुत इंपॉटेंट हो की सभी एक्जाम के लिए इस्टेट पीसे से एक्जाम तक के लिए जो पच्चे फिलिम्स का देने वाले हैं उनके लिए भी ठीक है देखिए अगला जो फैक्ट है वो है हमारे सामने कि जहांदार सहा को लंपट मूरक भी कहा जाता है किसको लंपट मूरक कहते थे किस सासक को किस राजा को लंपट मूरक की संग्या दी गई है उसका नाम क्या है उसका नाम है जहांदार शाह सुन्दर यूपतियों के प्रति अत्यदिक रुजान के कारण मुहम्मद शाह को रंगीला बाशाह कहा जाता है किसको रंगीला बाशाह की उबादी दी जाती है वो है आपका मुहम्मद शाह यह क्या करता था सुन्दर लेडिस के प्रती क्या हुआता था यह बहुत जल्दी मूरक बन जाता था इसको रंगिला बोलते थे एक संगीत कार के रूप में मुहम्मद शाह ने अनेक ख्यालों की रचना की थी आगे हम देखे बात करते हैं कि हैजराबाद की स्थापना तुरानियों ने और अवत की स्थापना किसने करी थी इरानियों ने अब बड़ते हैं आगे हम अगले प्रेक्ट की और की तक्ते ताउस ये फैक्टी बात कर रहा हूँ मैं तक्ते ताउस मत्ला मैयूर सिंगासन पर बैटने वाला अंति मुगल शाशक कौन था यह अंति मुगल शाशक जो था उसका नाम था मौमद शा क्या था मौमद शा पानी पत का तीसरा युद कभ हुआ था पानीपत का तीसरा जो वार हुआ था, वो हुआ था, 1761 में, 1761 में, मराठा एवं एहमद शाह अबदाले की सेना के बीच हुआ था और इसमें क्या हुआ था, इस युद में, मराठो की हार हुई थी गुलाम कादिर खाने, 1806 इस्वी को, शाह आलम सेकिंड की हत्य करवा दी थी इसने किस की हत्य करवाई थी, गुलाम कादिर खाने, शाह आलम सेकिंड की हत्य कराई थी और कब कराई थी, ये कराई थी, 1806 इस्वी में तो दोरों ही पॉइंट आपको अच्छे से याद करने है देखिए बच्चो बुक कोई खराब नहीं होती अगर आपके एक्जाम में ये काफी डीप कोशन्स पूछा गया है जैसे कि गुलाम कादिर खाने शाह आलम सेकेंड की हत्या कप करवाई गयी थी तो आपने केवल यह सब बख ऐस matches करना ए अगर सब को बता दीजिए अपने लोग हम को नहीं प्ढ़ पाते लुसेठी आप्लो खरीद के लिए कर अरखें होंगे काहए साल से आपकी बुक्त सैल्फ की सोबा बनी बढ़ी हो जैके आप मिटे अपने कभी उसको नहीं पढ़ा काफी बेसिक बोसक कर रहा हूं इस बुक को आपने इमांदारी के साथ खतम करना है अंडरलाइन इमांदारी उसको भी आप हाइलाइट कर लिए जैसे मैं सभी वर्डों को कर रहा हूं इमांदारी का मतलब यह कि ध्यान से उस बुक को पढ़िए यह नहीं कि भुक को खोल के बैटे बढ़े हैं बस क्रेवल ध्यान जा रहा है वह पापने ये बोला उसने ये बोला फेस्बॉक में यह मैसी जाया था आप भी अपने प्रति मेहनत करें मुझे आप से कुछ नहीं चाहिए बसके वल यहीं चाहिए कि मुझे कमेंट बॉक्स में आप एक कमेंट लिखकर वेजेंगे कि मेरा यहां पर सेलक्शन हुआ है ठीक है यह मेरा टार्गेट है वीडियो गयाने का एक बुक को खतम करना पहल कि 1857 की करांटी में भाग लेने के कारण अंगरी द्वारा बहुषा जफर को बंदी तो बना लिया गया था लेकिन इसके बाद में क्या हो गया था इसको रंगून भेज़ बेज दिया गया था अगर जो बच्चे दिल्ली में रहते हैं उनको शायग पता होगा 1857 की करांट पुलिस स्टेशन है तो वहां पे एक लोहे का बड़ा सा एक दरवाजा टाइप का बन रखा है आज भी वह आपको देखने को मिलेगा पुलिस स्टेशन के पास महीं है तो वहां पे क्या करा था बहादुशा जफर के तीनों पुत्रों को लटकाया गया था और जिंद्या जि पे बहादुशा जफर खुन के आसُर होया था तीन दिन तक चार दिन तक बेटों की लास को लटकाया गया था जब तक उनकी बाड़ी में से पराखática कून चड़ेंगे तीनों पूत्र बहादुशा जफर के सूली पर देखिए कैसे टुकड़े हम करते हैं तो इस टैप के पैंपिड वगरा बटवाई गए थे तो अगर आप दिल्ली में रहते हैं तो उस जगे को देखना प्रीस मत भूलिएगा आगे हम बात करते हैं देखें एहमद शाअबदाली का वास्तिव की नाम एहमद कां था और इसने आठ बार भारत पर आकरमण करा था किसने भारत पर आठ बार आकरमण करा था उसका नाम क्या है उसका नाम है एहमद शाअबदाली अब हम बात करते हैं आगे भारत में युरोपिय वेपारी कमपनियों का आगमन, आप देखिएगा अपनी बुक में आप तो उसमें क्या होगा, इस फैक्ट के बाद में जो अभी हमने फैक्ट देखा, अभी हमने बात किसकी करी थी, उत्तरकालीन मुगल समराठ के, उसके बा अपनी बुक में अभी हम बात करते हैं देखिए 17 माई 1498 में वासको डिगामा ने भारत के पश्ची में तट पर काली कट बंदरगा पहुंच कर भारत विए उरोप के बीच में नई समुद्रिया मार्ग की खोच करी मार्ग की खोच कप करी थी 17 माई 1498 में किस ने करी थी वास को डिगामा नहीं ठीक है और यह विपर के लिए यहां पे आया था भारत में विपर के फॉतर्द पर का नशें बंदरगा पर यह उत रहे हैं c के तट पर यह पहुंचा था और यह कहाँ पर है भारत के पश्चिमी तट पर चाली के बांदरगा है वहां पर को सब्सक्राइब यूरोप के बीच में नए समुंद्री मारकी की होज करी थी किसने वास्पों डिगामा नहीं 1498 में तो यह वर्स काफी ज्यान रखेगा 1498 आगे बात करते हैं 1505 में फ्रांसिस्को दा अलमेडा भारत का पर्थम पुर्तिगाली वायसराय बनकर भारत आया था भारत का पर्थम पुर्तिगाली वायसराय कौन था वो था फ्रांसिस्को दी अलमेडा लेकिन यह कब आया था भारत यह आया था 1505 में कब आया था 1505 में 1509 इस वी में अलफांसो दा अलबुकर्क भार कुल बात करतें देखिए आगे कुछ खास नहीं है बस इसमें एक पॉइंट और लिकिजी आपकी डचों ने भारत पर परतम बार उद्योगिक वेतन भोगी रखे मतलब उनको सेली बेस पर पहली बार डचों ने भारत के लोगों को रखा और डचों का भारत में अंतीम रूप से पतन कब हुआ था तो यह हुआ था आपका 1759 इस्क्री को कब ह सेवंटीन पिफटीनायन को अंग्रेजों इवं डचों के मद्धए हुए वेधरा युद् latest से उवा था डचों का भारत में जो अंधह ओ आ उजिद हुआ था अंग्रेंजों और डचों के ऐधरी युद्ध उधांольшin नाम क्या है अपका भैदरा 31 दिसंबर 1620 को इंगलेंड की रानी एलिजाबेट परथम ने इस्ट इंडिया कमपनी को अधिकार पत्र परदान करा और भारत में इस्ट इंडिया कमपनी 217 साजेदारी थे इसमें और पहला गवर्नर कौन था? पहला गवर्नर था टॉमस स्मिट मुगल दरबार में जाने वाला मोस्ट टाइम पिकोशन्स इसको मैं हलेट यहां पर करूँगा ठीक है? यह पूरी लाइन आपको लिखनी है या फिर अंडिलाइन करने है अपनी बुक में मुगल दरबार में जाने वाला प्रथम अंग्रेज पहला अंग्रेज कौन था? कैप्टन हॉकिन्स था जो जेम्स प्रथम का राजदूत के रूप में अप्रेल 1609 इसमें जहांगीर के दरबार में पहुंचा था व्यपार की दरश्टी से कि हमको व्यपार करना है है हम पर प्रथम अंग्रेज था कैप्टन हॉकिन्स इसमें नोट और दिरखा है कि भारत में आने वाला पहला अंग्रेज जहाज कौन था? पहला अंग्रेज जहाज था रैड ड्रेगन कौन था? रैड ड्रेगन अब हम बात करते हैं कंपनी और उसके स्थापना वर्सक्प तो यह सथाफना है स्धाञ्टेशिघ कर नहीं दों 반ड़ हाम है उना में न К çevYeah करें यहां पर आपको कुछ भीनें करना आये यहां पर वाथ करते यहां पla Pultigali East India Company की स्थापना हुई थी चोदुशो इस अफ्टानिय में और अंग्रीजी कि इस्ट इंडिया कमपनी की जो स्थापना हुई थी वो ही दिवutor में चाहें तो फ्राइब सद् franchise इसपना इंडिया कमपनी की स्थापना सुरज ऩाइसमे और ऐसू इससर इस्थापना हुई थी सत्रासो एकट्देस में तो आप चाहें तो स्वीडिस को चोड़ सकते हैं लेकिन बागी सबाब को नोट करना पड़ेगा जात करना पड़ेगा इसमें से मैं कुछ भी इसकिप नहीं कराऊंगा आगे बढ़ते हैं हम लोग देखिए आगे जो फैक्ट है वो है कि 1611 इसमें में दच्चनी पूर्व समुद्र तड़ पर सर्व पर्थम अंग्रेजों ने मसूली पट्टम इसे मसूली पट्टम भी बोलते हैं वहाँ पर वेपारी कोठी की स्थापना करी तो यहाँ पर आपका मसूली पट्टम मसूली भी दे सकता है वहाँ पर आप ध्यान रखेगा आगे हम बात करते हैं देखिए पूर्वी तड़ पर अंग्रेजों ने अपना पर्थम वेपारी कोठी मसूली पट्टम में कप करी थी इन्होंने अपने इस्थापित करी थी पहली बार सूरत में वेपारी कोठी इस्थापित करने का इन्होंने परियास किया था लेकिन वह सफल नहीं हो पाया था अगला जो फैक्ट है जो पॉइंट है वो है 1615 स्वी में समराड जेम्स फर्ष्ट ने सर टॉमस रो को अपना राजदूत बनाकर मुगर समराड जहांगीर के दरवार में भीया था तो पहली बात तो आप याद रखिएगा Sir Thomas Roe के बारे में कब भेया था 1615 में भेया था और किसके राज़ दरबार में भेया था जहांगीर के राज़ दरबार में तीनों ही आपको याद करना है 1615, जहांगीर और Sir Thomas Roe और किसने में आता है समराट का नाम भी हो सकते याद कर लिजेगा जेम्स फर्स्ट लेखिए रो जो था रो मतलब की सर टॉमस रो की बात कर रहा है यहां पर ठीक है रो फरवरी चूट पराप्त करने में सफल हो चुका था आगे हम देखिए अगला फेक्ट बात करते हैं 1632 हिस्वि में गोलकुंडा के सुल्तान ने एंगरेजयों को एक सुनहला फर्मान दिया जिसके अंगरेज सुल्तान को पांसो पागोड़ा वार्शिक कर देकर गोलकुंडा राज्ये के बंदरगाह पर स्वेतंत्र पूर्वक वेपार कर सकते हैं, ठीक है, तो ये कौन से राज्ये था, ये था आपका गोलकुंडा राज्ये, और ये जो फर्मान था, इसका नाम था, गोल्डन फार्मेन, मसलब सुनहला फर्मान, किसने किसको दिया था, ये सब आप ए लेने चंद्रगिरी के राजा से पट्टे पर मतलब लीस पर लिया, ठीक है, मदरास पूरा मदरास पट्टे पर ले लिया, पहले ऐसी करते थे, मतलब मदरास बहुत ही बड़ा था, तो पूरा पट्टे पर लिया और वहीं एक किलाबंदी कोठी का निर्मान करा है, इस पूछ लेता है अपसे, इस कोठी का नाम था, फोर्ड सेंट जोर्ज पड़ा, और यहीं फोर्ड सेंट जोर्ज का लंतर में कोरो मंदर तट पर अंगरेजी मुख्याले बना, उसके बाद हम देखिए बात करते हैं, कैथरीन ओफ ब्रेगेंजा के बारे में तुलब पढ़ उनको ये questions बहुत अच्छे से पता होगा, और ये questions कितना important है, ये भी उनको अच्छे से पता होगा, किसने किसको मुंबई दान दिया, देहज में, कौन से राजा था, और किसने को उसके बेटी का नाम किया था, तो ये सब आप एक बार दुबारा देखि लेजेगा, इस व मार्टी ने 1674 में, पर्थम करनाटक युद, 1746 में और उस्टिले के उत्रदेकारी युद में प्रभावित हुआ था, और 1748 इस्वी में हुई, ए ला सापल की संधी के द्वारा उस्टेलिया का उत्रदेकारी युद समाप्त हो गया, इस युद के तहत पर्थम करनाटक य प्रथम करनाटक युद कब हुआ था, और थार्ड कब हुआ था, ठीक है, यह आप याद रखेगा, यह आपको वर्स याद करनाटक नहीं है, ठीक है, अब हम बात करते हैं, बंगाल पर अंगरीजों का अधिपत्या, मुगल समराज्य के अंतरगत आने वाले प्रांतों में बंगाल सरवाधिक संपन राज्य था, ठीक है, सबसे ज़्यादा संपन राज्य था, वो कौन सा था, बंगाल, याद रखेगा, क्या बंगाल, मुर्सित कुली खां, सुट्यंतर सासक था, परंतु वह नेमित रूप से मुगल बाज़ा को राज्यस्व भेशता था, इसके बाद हम बात करेंगे, 1740 के गिरिया के युद के बारे में, इसमें सरफराज को मार कर, बिहार के सरसुवेदार, अली वर्दी खां, बंगाल का नवाब बना, बंगाल का नवाब किस कंडिशन पर बना ये, गिरिया का युद हुआ, सरफराज को मारा, और बाद में क् स्वर्ग कहा जाने लगा बारत का स्वर्ग किसको कहते थे हम लोग पहले बंगाल को और इसका उत्रदिकारी याफी जो था इसका दमात हा उसका नाम किया तो सिराजी दोला अब इसके बाद मैं बढ़ूंगा फिलार इस फैक्க्र्ट के और के बंगाल के बने रहे इसके बारे में हम अ़ injiscus करेंगे लिए पहला जो नंबर है आपulsion कुलि खाहा भौट इंसको हालेट कर लिएगा मुंसीद कुली खाह और सरस्थ्राज के बारे में फिर हम बात करेंगे अलवर्दिघा के बारे में और फिर आप देखेंगे मीर कासिम तो मीर कासिम के कंटीनिउ आप याद रखें हें कि बंगाली का ये बना 17ridges 57 से लेकर के डैड याद करिए 17 तो तो यह मेर जाफर मीर कासीम करके तो रुख किया वाप पर काम के वह याको मेर कासिम को आयत लिए बहुत एतना की इंप्रटन समीछ बहुत बहुत जाद Нे टीन चार, था मतलब अनुछ का स्याइव सब चयाफ इसको याद करक को सुन शाहरा आगे बात करते हैं देखिए 20 जून 1756 को काल कोटरी की तरास्ती मतलब ब्लाक हॉल ट्राजडी नामक घट्री एक घटना थी और इस घटना के रचे था जैड हॉल वेल के अनुसा नवाब सिराजु दोला ने क्या करा था इसने ये करा था कि 20 जून की रात को 146 अंग्रेज वेक्तियों को एक छोटी सी कोटरी में बंद कर दिया गया था और अगले दीन 146 में से मात्र बचे थे 23 वेक्ति जिंदा बचे थे मतलब की कमरा इतना चोटा था कि उसमें मात्र आ सकते थे 50 लोग या फिर 40 लोग मतलब लेटे की बात नहीं कर रहा हूं मैं खड़े-खड़े मतलब भीच-भीच के आपस में ये लोग आए लगी उसने कर रहा चोटी सी कोटरी बनाई उसमें जब बाट दस्ती उनको डाला 126 लोगों को अगले दिन सुबह जब गेट खोला तो उसमें से लास ही लास बाहर निकली काफी मरे वो लोग वापस निकले केवल 23 व्यक्ति जिन्दा बचे और कुछ दिन बाद वो भी क्या हुआ सांस की वज़ें से वो खतम हुआ है तो इसे बोलते हैं काल कोटरी की तरा प्लासरी कब हुई थी और कितने लोगों में से कितने लोग जीवित बचे थे प्लासरी का जुद कब हुआ था 23 जून 1757 को अंग्रीजों के सेनपती थे एक रॉबर्ट क्लाइव एवं बंगाल के नवाप थे सिराजु दोला के बीच में हुआ था तो प्लासरी का जुद क इसके बीच में हुआ था रॉबर्ट क्लाइव के बीच में और इस राजु दोला के बीच में कब हुआ था 23 जून 1757 को जो जो पॉइंट है केवल केवल उस पर फोकस करना भी फिलाल ठीक है और यह बहुत इंपॉटेंट है जिसमें नवाब अपने सेना पती मीर जाफर की धुकादड़ी करने के कान प्राजित हुए थे और अंग्रेजों ने मीर जाफर को बंगाल का नवाब बनाया था आगे देखिए छोटा से एक नोट है कि प्लासी की लड़ाई में मोहनलाल एवं मीर मदान के नितरत में एक छोटी सेना नवाब के वफादार रही और मीर करते हुए मारा गया कि कलाईब के हाथों में कटपुतली नवाब मीर जाफर को अंग्रेजों ने 1760 हिस्वी में हटा कर उसके दामाद मीर कासिम को बंगाल का नवाब बनाया और मीर कासिम ने अपनी राजधानी को मुर्सिदाबाद से मुंगेर में इस्तानंतिर करा और बंगाल की राजधानी का जो करम रहा था पहले राजधान धी राका फिर मुर्सिदाबाद फिर हुई मुंगेर और हम बात करते हैं बकसर का युद ये कब हुआ था 1764 में और और इस युद में कौन विजए रहे थे अंग्रेज सेनापती हेक्टर मुन्रो थे अंग्रेज सेनापती कौन थे ये थे हेक्टर मुन्रो और बकसर के युद के बाद एक बार फिर मारी मीर कासीम की जगह मीर जाफर को नवाब बना दिये गया और 5 जनवरी 1765 में मीर जाफर क कि डख भी ऑबर हैं अब बात करते हैं अंगरिजों के मैशूर से संबंद 1761 सिस में हैसर अली मैसूर का सासक बना छो है य हैसर के मैसूर 582 में पड़ धटी दवहां जैसे कि अभी आपको नेचे देखेंगे देखें यहां पर मैं हालेट करते rape था उन्हें को तो कॉन पूरा को पूरा complete note करना है कुछ भी skip नहीं करना है ठीक है पर्थम हुआ था आपका 1767-69 डितिया अंगल मैसु यूद्वा था 1730-84 के बीश में तब थे आपके गवर्नर जन्रल वारन हास्टिंग्स और तीसरा हुआ था अब हैदर अली का उत्तर दिकारी कौन था जब उसकी डैथ हो गए तो उसका उत्तर दिकारी कोई ने पर बनेगा तो वह था आपका टीपू सुल्तान टीपू सुल्तान काफी इंपूर्टन परसनालिटी है इनका नाम आपने सुना होगा अब हम बात करते हैं कि 1787 में सुल्तान को सेरे मैसूर भी कहा जाता है किसको सेरे मैसूर कहा जाता है टीपू सुल्तान को और टीपू सुल्तान की डैथ कब हुई थी चौथे आंगल मैसूर युद्ध में और कब हुई थी 1799 में यह अप लिखेजेगा एक बार ठीक है अब हम बढ़ते हैं आगे देखिए पर्थम आंगल मैसूर युद्ध हुआ था मधरास की संधी गुरु नानक मतलब यह पर्थम गुरु थे सिक दर्म के तो पर्थम गुरु ने करा था और गुरु नानक के अनुवाई ही इस तक कहलाते थे यही बादशा बाबर एवं हिमायू के समकालिन थे सन 1496 इस्वी को कार्थिक पुर्णे मा को नानक को अत्यदी मतलब अध्यात्मिक पुनर जीवन का अभास हुआ था गुरु नानक ने गुरु का लंगर नामक नी सुल्क सह भागी भूज नाले की इस्थापित किया जो आप देखते हैं लंगर लंगर जो लगता था तो लं कर्तारपुर में ड्यथ हो गई थी इनकी ड्यथ कहा पर होई थी कर्तारपुर में कभ विए थी 1539 में गुरु अंगद शिक्खो के दूसरे गुरु थे इनका प्रारंबिक नाम क्या था इनका नाम था लहना और गुरु मुखी लीपी का आरम किसने करा था ये करा था गुरु मुखी गुरु अंगद ने गुरु मुखीलीपी का किसने शुरुवात करी थी आरम किसने करा था ये करा था गुरु अंगध ने और शिखों के तीसरे गुरु कौन थे अमर्दास और इसमें हम बात करते हैं देखिए कि हिंदूों से अलग भिवापद्यती लवन को परचलित किया गुरु अमरदास ने हंदूों से प्रतक होने वाले कई कारे किये जैसे हिंदूों में अलग भिवापद्यती लवन को इन्होंने परचलित करा और अक्बर ने गुरु अमर्दास से गोविंद वाल जाकर भेट की और गुरु पुत्री बीबी भानी को कई गावदान में दिये गुरु अर्जुन के बारे में बात करते हैं ये पांचों गुरु थे और इन्होंने सिक्कों के दार्मिक गरंद आधी गरंद की रशना करी थी ये करी थी गुरु अर्जुन देव ने अगला और केवर लास्ट पाइंट है पेच पर कि गुरु अरजुन ने अम्रसर जलासय के मध्य में हरमंदर्थ साहब का निर्माण किया था और राजकुमार खुसरों की साहता करने के कारण जहांगी ने क्या करा था 1626 में गुरु अरजुन को मरवा दिया था उनकी हत्या करवा थी सिक्कों के छटे गुरु थे हर गोविंद ठीक है इन्होंने अकाल तक्त या इस्वर के सिंगहासन का निर्माण कराया था अकाल तक्त का निर्मारत इसने कराया था इस वर के सिंगासमन का निर्मारत इसने कराया था तो वो कराया था आपका छटे गुरू थे जो थे वो थे हर गोविंद उन्होंने ये कारे करवाया था ये दो तलवार बांध कर गद्धी पर बैठते थे और दरबार में नगाड़ा बजाने की विवस्ता की गई थी इन्होंने अमरस्तर की किले बंदी भी कराई और उसके हम बात करते हैं बाद में आठवे गुरु के बारे में आठवे गूरु कौन है हर किशन 8 गूरु कौन है हर किशन इनके मिट्ट्र कैसे हो थी चेचक के द्वारा हुई थी छिक्को के नवे गूरु जो ते वो थे आपके और इस्लाम सुलकार नहीं करने के करण और इंजब ने इनको मरवा दिया था और सीस गंच में जो गुरुद्वारा है जब आप चानी चौक से एक्जिट करते हैं दिल्ली में अगलब रहते हैं तो आपको असानी से और भी चीदे काफी याद हो पाएंगे लेकिन अगर समय काफी कम है तो फेवल बुक पर फोकस करिए वीडियो पर फोकस करिए और अप घुमते रहेंगे कोई दिक्कत नहीं अभी फिलार बढ़ताओं में अगले पॉइंट की हो और कि हर गोबिन सिंग अपने को सच्चा बादशा कहते थे और सिंग सब्द जोडने का परचलन किस ने करा था अब तोड़ास हम इसकी डिटेल के बारे में पढ़ते हैं इन्हों को अपने नाम के अंत में सिख सब्द जोडने के लिए कहा अगला जो पाइंट है वो है आपका पाहूल परहणाली की सुरवात किस ने करी थी गुरू गोविन सिंग ने करी थी और इसके बाद में बात करता हूँ आपसे बंदा का उदेश्य क्या होता है बंदा का उदेश 1798-99 इसवी में रणजी सिंग लाहूर का सासक बना 20 अप्रेल 1809 इसवी को चार्ल्स मेट कॉप और महाराजा रणजी सिंग के बीच में अम्रसर की संदी हुई इसके बाद हम बात करते हैं लौड डलहोजी की 39 मार्च 1849 की घोशना द्वारा संपुर्ण पंजाब का विले अंगरी जी राज्ये में कर दिया गया और महाराजा दिलीप सिंग को 50,000 पॉंड की वार्सिक पैंसन दी गई और उसे शिक्षा पराप्त करने के लिए इंग्ल बच्चो आज के इस वीडियो में बस के वले इतना है और मैं आपसे एक बात कहना चाहूंगा कि आप कभी भी वीडियो को देखते हैं तो अपने सांदक बुक को लेकर बैठीए लुसेंट की उसमें हालेट करना मत भूलिए अगर आप ऐसा करते हैं तो बहुत अच्छी ब पढ़ूँगा परसो पढ़ूँगा तो शायद काफी बच्चो की कल और परसो कभी नहीं आती वह केवल एक ओफलाइन लिस्ट में आप लोगों के लिए एक तैसे ओफलाइन भी सेव रहेगा आप उसको पढ़ नहीं पाएंगे तो इसलिए मैं कहना चाहता हूं कि आप व यह औरों को भी है करनी है तो हो सकते तो मैकसिम अगर आप ट्राइए कर सकते हैं तो